Hello and welcome to Amy Crazy Tadka. मेरा नाम है दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपके साथ में अमेजिंग टिप्स शेयर करने वाली हूँ जो आपके बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, उससे मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल जाएगी। दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर करें क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस मेरे चैनल पर आपको मिलते रहते हैं, वो भी रोज़। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों, चेहरे और शरीर के अनचाहे बालों से छुटकारा पाने की एक बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी आज आपके साथ में मैं शेयर करने जा रही हूँ। यकीन मानिए दोस्तों, इसके पहले बार के इस्तेमाल से आपको एकदम ज़बरदस्त रिजल्ट मिलने वाला है। हमारे जो चेहरे के हाथ पैरों के जो छोटे छोटे से बाल होते हैं ना दोस्तों, इसके पहले ही बार के इस्तेमाल से निकलने लगेंगे। उसके अलावा जो हमारे हाथ पैरों में हार्ड बाल हो जाते हैं ना दोस्तों, उन्हें निकालने के लिए इस रेमेडी का इस्तेमाल आपको तीन से चार बार करना होगा। आपको 100 परसेंट रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों, इस गजब की रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहला इंग्रेडिएंट मैं ले रही हूँ, वो है वैसलीन पेट्रोलियम जेली। ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में बहुत ही आसानी से मिल जाती है। आपको यहाँ पे ज़्यादा नहीं, केवल आधी छोटी चम्मच ही वैसलीन लगने वाला है। वैसलीन हमारे अनचाहे बालों को हटाने के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है। वैसलीन इसके अलावा हमारे स्किन को हाइड्रेट और मॉइस्चराइज भी करती है। हमारी रूखी सूखी त्वचा में भी जान आती है वैसलीन का इस्तेमाल करने से। कई बार हमारी त्वचा जो है वो ड्राई हो जाती है। ड्राई होने की वजह से भी हमारे त्वचा में कालापन आने लगता है। तो वैसलीन हमारे स्किन को हाइड्रेट कर हमारे स्किन को हेल्दी रखती है। साथ ही यदि वैसलीन का इस्तेमाल आप रेगुलरली करते हैं तो एजिंग के प्रभाव को भी ये कम करने का काम करती है।
ऐसा नहीं है कि वैसलीन का इस्तेमाल केवल ठंड में ही किया जाता है। वैसलीन का इस्तेमाल आपको पूरे समय करना चाहिए, क्योंकि वैसलीन बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है हमारे स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए भी। इसे लगाने से हमारे बालों की लंबाई बहुत ही तेज़ी से बढ़ती है। वैसलीन के वैसे तो बहुत सारे इस्तेमाल हैं, लेकिन आज जो मैं इस्तेमाल बता रही हूँ वो अनचाहे बालों को निकालने के लिए बता रही हूँ। जो अगली चीज़ मैं यहाँ पे लेने वाली हूँ वो है गेहूँ का आटा। जो नॉर्मल हम गेहूँ का आटा घर में यूज़ करते हैं ना, वही आपको यहाँ पे लेना है। और गेहूँ का आटा तो हम सभी के घर में अवेलेबल होता ही है। अगर मान लीजिए अभी आपके पास इस वक्त गेहूं का आटा नहीं है तो उसकी जगह पे आप बेसन भी ले सकते हैं। गेहूं का आटा क्या करता है दोस्तों? गेहूं का आटा हमारी रंगत को निखारने का काम करता है, हमारी त्वचा को मुलायम बनाता है। बेसन हो या गेहूं का आटा हो, पुराने समय से ही खूबसूरती को निखारने के लिए इनका इस्तेमाल किया आता जा रहा है। और साथ ही जो आटे के छोटे छोटे से कण होते हैं ना दोस्तों, ये हमारे स्किन पर से डेड स्किन सेल्स को रिमूव करने का काम करते हैं, जिससे कि हमारी त्वचा पे अच्छी चमक आती है। इसके इस्तेमाल से आपके चेहरे पे समय से पहले झुर्रियाँ आने नहीं पाएगी। और खास करके गेहूं का आटा, बेसन सभी तरह की त्वचा को सूट करता है, चाहे ऑयली हो, चाहे सेंसिटिव हो, चाहे ड्राई हो, चाहे नॉर्मल हो। तो यहाँ पर तो मैंने वैसलीन आधा चम्मच लिया है और दो चम्मच गेहूं का आटा लिया है। जो अगली चीज़ हम इसमें डालेंगे ना दोस्तों, वो है हल्दी पाउडर। चेहरे के लिए जब भी आप कभी हल्दी का इस्तेमाल करें तो कोशिश करें कि आप कसूरी हल्दी का इस्तेमाल करें। किसी भी आपको आयुर्वेदिक स्टोर में आसानी से मिल जाती है। कसूरी हल्दी से आपके चेहरे पर वो पीलापन नहीं आता है। अगर आप किचन वाली हल्दी लेते हैं तो आपके चेहरे पे जल्दी पीलापन आ जाता है। कसूरी हल्दी हमारे स्किन के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होती है दोस्तों।
अगर मान लीजिए आपके पास इस वक्त कसूरी हल्दी नहीं है तो आप नॉर्मल किचन वाली हल्दी भी ले सकते हैं। तो कोशिश करें आयुर्वेदिक स्टोर से एक बार आप कसूरी हल्दी को खरीद के ले आएँ, बहुत दिन तक ये आपकी चल जाएगी। आप कोई भी हल्दी ले, चाहे आप किचन वाली हल्दी ले, चाहे आप कसूरी हल्दी ले, बस केवल आपको थोड़ा सा यानी कि चुटकी भरी आपको हल्दी यहाँ पे लेनी है। इस पैक को दोस्तों आप अपने चेहरे के अलावा अपने हाथ पैरों पर भी लगा सकते हैं। आपके शरीर से जो अनचाहे बाल है, छोटे-छोटे से बाल है, वो एक ही बार के इस्तेमाल से हट जाएंगे। हमारे हाथ पैरों के बालों को हटाने के लिए हम ज़्यादातर रेजर का इस्तेमाल करते हैं, वैक्सिंग कराते हैं, चेहरे के बालों को हटाने के लिए थ्रेडिंग कराते हैं, कई तरीके के केमिकल वाले हेयर रिमूवल क्रीम का भी हम इस्तेमाल करते हैं और ये सारी ही चीज़ें हमारे स्किन के लिए बहुत ही नुकसानदायक है। अब इसका घोल हम बनाएंगे दूध से, तो दूध भी हमारे स्किन के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। हमारी स्किन को दूध लाइटन करता है, ब्राइटन करता है, हमारे स्किन से गंदगी को निकालने का काम करता है। साथ ही जो चेहरे पर, स्किन पर जो दाग धब्बे होते हैं ना, उन्हें भी हटाने का काम करता है दूध। आप चाहे तो कच्चा दूध भी ले सकते हैं यहाँ पे, या उबला हुआ जो दूध होता है ना, जो ठंडा करके हम इस्तेमाल करते हैं, वो भी आप ले सकते हैं। अच्छी तरीके से आप इसे आप मिला लें, एक घोल तैयार कर लें। आपको ज़्यादा पतला इसे नहीं करना है और ना ज़्यादा थिक करना है। कंसिस्टेंसी आप इसकी देख सकते हैं। अगर आपको थोड़ा गाढ़ा लग रहा होगा तो थोड़ा सा और दूध आप इसमें मिला लें, और यदि आपको पतला लगे तो थोड़ा सा गेहूं का आटा आप इसमें मिला सकते हैं। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए हमने लिया है Vaseline, गेहूं का आटा, हल्दी और दूध। थोड़ा सा मुझे यहाँ पे गाढ़ा लग रहा है तो थोड़ा सा मैं हल्का सा दूध और मिला लूँगी इसमें, ताकि कंसिस्टेंसी इसकी बिल्कुल परफेक्ट हो जाए, लगाने में भी आसानी होगी।
आप इसे अपने चेहरे पर भी लगा सकते हैं, अपने हाथ पैरों पर भी लगा सकते हैं, या अंडर आर्म्स पर भी आप इसे लगा सकते हैं। इससे आपके जो छोटे-छोटे से बाल हैं वो एक ही बार के इस्तेमाल से तो निकलेंगे ही, साथ ही साथ त्वचा से गंदगी निकलेगी, सन टैन रिमूव हो जाएगा, स्किन के जो दाग धब्बे हैं वो भी दूर हो जाएंगे और इससे आपकी स्किन में बहुत ही गजब का निखार आएगा। अब मैं इस रेमेडी को आपको अपने हाथों पर, अपने चेहरे पर भी लगा के बताऊंगी कि किस तरीके से आपको अपने हाथों पैरों पर लगाना है, किस तरीके से आपको अपने चेहरे पर इसे लगाना है। आपको इसे लगा करके इस तरीके से 10 मिनट तक आपको इसे छोड़ देना है। आपको इसे अपने हाथ पैरों पर मसाज करते हुए लगाना है। कम से कम 2 से 3 मिनट आप मसाज ज़रूर करें। उसके बाद आप 10 मिनट ऐसे ही छोड़ दें और जब ये सूख जाएगा तो किस तरीके से आपको इसे निकालना है वो भी मैं आपको बताऊंगी। अपर डायरेक्शन में, यानी कि जहाँ पे इसे हेयर ग्रोथ होता है ना, उसके अपोजिट डायरेक्शन से आपको रगड़ते हुए इसे निकालना है।
चेहरे पर भी आपको बिल्कुल उसी तरीके से लगाना है। आप इसे अपने चेहरे पर लगाएं, 2-3 मिनट तक अच्छी तरीके से सर्कुलर मोशन में मसाज करें और चेहरे पर भी आपको उसी तरीके से 10 मिनट रख करके अपर डायरेक्शन में, यानी कि जहाँ से हेयर ग्रोथ होता है उसके अपोजिट डायरेक्शन में आपको मसाज करते हुए, यानी कि रगड़ते हुए इसे निकालना है। तो मैंने भी फेस में हल्का मसाज करके 10 मिनट ऐसे ही छोड़ दिया। आप देख सकते हैं कि पैक जो है वो सूखने लग रहा है।
अब अपर डायरेक्शन में ही, यानी कि अपोजिट डायरेक्शन में मैं इसे रगड़ के निकालूंगी। उसके बाद नॉर्मल वाटर से आप फेस वॉश कर सकते हैं। तो आप भी इस गजब की रेमेडी को ज़रूर ट्राई करके देखिए दोस्तों। मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें कि आपको मेरी रेमेडी कैसी लगी। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो को हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश ज़रूर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much for watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।